नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Emitra Solution पर और मैं हूं गणेश ओझा। दोस्तों, आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि किस प्रकार से आप RajFed के ऊपर सरसों और चना के जो टोकन है वो काट सकते हो। इसकी कंप्लीट जानकारी मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको देने वाला हूं, तो बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ में। वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना और साथ में कमेंट बॉक्स में कमेंट करना भी न भूलें। दोस्तों, यदि चैनल के ऊपर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना, ताकि आपको आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन है जो मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले आपको आ जाना है ई मित्रा के डैशबोर्ड के ऊपर। यहाँ आने के बाद में दोस्तों, पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, मेरे सहित कुछ अन्य साथियों ने भी वीडियो बनाया था कि PLDV के माध्यम से registration होंगे, लेकिन ये अभी बंद है। तो हमें RajFed लिखना है। यहाँ पर RajFed जैसे ही लिखेंगे तो यहाँ इसके बाद में इस प्रकार से आपके सामने सर्विस आ जाएगी। तो आपको RajFed लिखने के बाद में यहाँ ओके बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप ओके बटन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार से डैशबोर्ड आएगा। तो यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार से ये ओपन हो जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा है, सरसों चना पंजीयन खरीद केंद्र की पंजीयन क्षमता बची हो तो, यानी अति विशेष आवश्यक सूचना आपके लिए ये होगा कि बिना मूल गिरदावरी के आपको पंजीकरण नहीं करना है। यदि पंजीकरण गिरदावरी के बिना कोई पंजीकरण करता है तो उसके लिए Kiosk dhark को जिम्मेदार माना जाएगा। ओटीपी का विकल्प केवल उन व्यक्तियों के लिए किया जाएगा जिनके फिंगरप्रिंट नहीं आ रहे हैं। यदि किसी का आपको ओटीपी के माध्यम से करना भी पड़े तो आपको क्या करना है कि उसकी सूचना है जो RajFed को देनी होगी। दोस्तों, ये पंजीकरण सुबह नौ बजे से लेकर के और शाम के सात बजे तक ही कर सकते हैं। तो आपको जैसे ही पंजीकरण करना है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। यानी यहाँ पर लिखा हुआ है कि click for new registration for mustard and gram, यानी चना और सरसों के जो टोकन आपको काटनी है वो यहाँ से काटनी है। एक बात का आपको ध्यान रखना है कि गिरदावरी वगैरह सारी चीज़ें आपको अपलोड करनी होगी, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो मैं Step by Step सारी जानकारी आपको बताऊंगा। इसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ आ गया कि पंजीकरण फॉर्म सावधानी से भरें एवं किसान का पंजीकरण गिरदावरी में अंकित नाम से ही करें, यानी गिरदावरी में जो नाम अंकित है उसी से ही हमें पंजीकरण करना होगा। तो ओके बटन पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों, यहाँ पर इस प्रकार से आपके सामने ये पेज है जो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको पहले इंस्ट्रक्शन है वो पढ़ लेने हैं। इंस्ट्रक्शन पढ़ने के बाद में आपको registration करना है। दोस्तों, इसके बाद में आपके पास में जन आधार इनरोलमेंट नंबर है तो वो आपको लगाने हैं। यदि जन आधार नंबर नहीं है तो आप यहाँ पर रसीद संख्या भी लगा सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर जन आधार कार्ड नंबर आ जाएंगे और इसके बाद में यदि भामाशाह आईडी है तो आप भामाशाह आईडी यहाँ पर लगाएंगे। आधार नंबर यहाँ जन आधार से उठा लेगा। दोस्तों, यहाँ पर जो नाम है खाताधारक का वो नाम जन आधार से यहाँ पर आ जाएगा, उसके पिता का नाम भी आएगा और यहाँ पर अंग्रेजी में नाम भी आ जाएगा। दोस्तों, इसके बाद में आपको यहाँ पर कैटेगरी सिलेक्ट करनी है। जो भी कैटेगरी यहाँ पर आए तो वो आपको यहाँ से सिलेक्ट करनी है। दोस्तों यहाँ पर जैसे ही आप जन आधार नंबर लगाओगे, जन आधार नंबर लगाते ही यह आपको फिंगरप्रिंट वाले ऑप्शन पर ले जाएगा। वहाँ पर तीन ऑप्शन आएंगे, एक तो फिंगरप्रिंट का, दूसरा आइरिस का और तीसरा ओटीपी का। ओटीपी का माध्यम आपको तभी सिलेक्ट करना है जब आपके सामने ये ऑप्शन आ जाए कि किसी व्यक्ति के फिंगर नहीं आ रही हों या घिस चुके हों, उसी दशा में ही आपको ओटीपी लगा करके यहाँ पर वेरीफाई करना है। दोस्तों इसके बाद में आपको नेक्स्ट यहाँ पर जो भरना है वो फसल लाने वाले व्यक्ति का, यानी जो भी किसान है जो फसल ले जाएगा तो उसका आपको यहाँ पर नाम फिल करना होगा। इसके बाद में क्या किसान लघु अथवा सीमांत किसान है, तो हाँ या नहीं, दोनों में से आपको कोई एक सेलेक्ट करके भरना होगा। इसके बाद में मोबाइल नंबर है वो आपको लगाना है। इसके बाद में एड्रेस है वो जन आधार से यहाँ पर आ जाएगा। दोस्तों इसके बाद में आपको यहाँ पर तहसील सेलेक्ट करनी है। इसके बाद में पटवार हल्का सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद में पंचायत समिति, इसके बाद में आपको ग्राम पंचायत, इसके बाद में ग्राम, ये चीज़ें अधिकांशतया आपके जन आधार से उठा लेगा। इसके बाद में बैंक खाते का विवरण यहाँ पर आपको फिल करना होगा। यहाँ पर बैंक खाते की संख्या और शाखा आपको सिलेक्ट करके भरनी है। दोस्तों इसके बाद में आपको बटाईदार का विकल्प आ जाएगा। यहाँ पर बटाईदार का विकल्प आपको यहाँ पर भरना होगा। क्या यह पंजीकरण बटाईदार बटाईदार द्वारा करवाया जा रहा है, हाँ या नहीं, तो आपको नहीं सिलेक्ट करके भरना है। यदि बटाईदार के द्वारा कराया जा रहा है तो आपको हाँ पर करना होगा। इसके बाद भूमि का जो मालिक है उसका जन आधार नंबर आपको यहाँ पर लगाना है या भामाशाह आईडी आपको लगानी है। इसके बाद में जिस माह जिसमें बटाई एग्रीमेंट हुआ है वो आपको माह यहाँ से सेलेक्ट करके भरना है। दोस्तों इसके बाद में आपको खरीद केंद्र सेलेक्ट करना होगा। जैसे यहाँ पर खरीद केंद्र, जैसे आप तहसील ऊपर भरोगे तो यहाँ पर आपका जो खरीद केंद्र है वो आ जाएगा। आपको तहसील यहाँ से सिलेक्ट करके भरनी है। इसके बाद में क्रय विक्रय सहकारी समिति आपको यहाँ पर भरनी है। इसके बाद में खरीद केंद्र आपको यहाँ पर भर देना है। इसके बाद में आपको किसान के खाते की भूमि का विवरण आपको यहाँ पर भरना होगा। You can't change purchase centre after adding. Adding करने के बाद में आप इसमें चेंज नहीं कर सकते, तो आपको सही तरीके से किसान की गिरदावरी देख करके यहाँ पर आपको भरना है। सबसे पहले आपको पटवार हल्का यहाँ से सेलेक्ट करना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर खाता संख्या भरनी होगी। इसके बाद में कुल खसरों की संख्या आपको भरनी है। इसके बाद में ग्राम भरना है, खसरा नंबर भरना है। इसके बाद में फसल कौन सी है वो भरनी है। इसके बाद में आपको कितने हेक्टेयर में बुआई की गई है वो आपको यहाँ पर भरना है। यानी ये चीज़ें आपको गिरदावरी के अंदर मिल जाएगी। इसके बाद में दोस्तों आपको गिरदावरी की जो पीडीएफ बना करके आपको यहाँ पर अपलोड करनी होगी। दोस्तों पीडीएफ जो होनी चाहिए वो आपकी 150 केबी तक होनी चाहिए। इसके बाद में आपको पटवारी की प्रमाणित प्रति यानी पी पैंतीस क्रमांक है वो आपको यहाँ पर भरना है। इसके बाद में पी क्रमांक की जो दिनांक है वो आपको यहाँ पर भरनी है। ये आपको गिरदावरी के ऊपर मिल जाएगी जो आप पटवारी से लेकर के आओगे। दोस्तों, इसके बाद में आपको यहाँ पर भूमि का विवरण जोड़ें पर क्लिक करना होगा। इसके बाद में यदि आप दूसरी फसल करना चाहते हो तो आपको क्या करना होगा, ये चीज़ें हैं जो दोबारा से आपको खाता संख्या वगैरह आपको यहाँ पर दोबारा से भरनी होगी। तो इस प्रकार से आप भरने के बाद में यहाँ पर रिकॉर्ड सेव करें पर क्लिक करेंगे और इसके बाद में आपको टोकन काट लेना है तो आपका टोकन है वो कट जाएगा। इस प्रकार से आप सारी गिरदावरी है वो करोगे और किसी भी किसान का registration आप यहाँ पर कर सकते हो। तो आप जैसे ही टोकन काटोगे तो यहाँ पर नीचे ही नीचे आपका जो रिकॉर्ड है वो आ जाएगा। यहाँ पर आपका जो registration नंबर वगैरह है वो सब यहाँ पर आ जाएगा। तो दोस्तों, इसके बाद में आपको प्रिंट करके किसान को वो registration नंबर दे देना है, वो प्रिंट आपको किसान को दे देना है। तो दोस्तों, एक अप्रैल से है जो खरीद है वो शुरू हो जाएगी, इसलिए जल्दी से आपको registration कर देना है सभी किसानों का। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। यदि आपको ये वीडियो पसंद आ जाता है तो video को लाइक और शेयर कर देना और साथ में कमेंट बॉक्स में कमेंट भी लिख देना। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद।